नमस्कार प्रिय मित्रों, फिर एक बार बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का DSR_ZONE में। मित्रों, कोई भी इंसान अगर नाराज है, रूठ गया है, छोड़कर जा रहा है आपको और रुलाकर जा रहा है, आप उसके लिए तड़प रहे हैं, उसे वापस पाना चाहते हैं, किसी भी प्रकार से अगर उस संबंध को सुधारने में, उस रिश्ते को बनाए रखने में अगर आप कामयाब नहीं हो रहे हैं, सफल नहीं हो पा रहे हैं, बड़ा ही सरल एक उपाय आज हम आपके लिए लेकर आए हैं मित्रों। इस उपाय को आप कर लें, कुछ भी वस्तु इसमें आपको नहीं चाहिए, बहुत सरल सा उपाय है। जिस किसी के लिए आप इसे करेंगे वह इंसान खुद आपके लिए रोने लग जाएगा, तड़पने लग जाएगा और बिलख बिलख कर माफी मांगेगा आपसे। मित्रों, बहुत शक्तिशाली उपाय है, पूरे यकीन पूरे विश्वास से आप इसे करें। बताई गई विधि, बताई गई क्रिया को बिल्कुल बताए गए अनुसार अगर आप कर लेंगे तो आपको अपना प्यार अपने साथी को पाने में कोई परेशानी नहीं आएगी और आपका जीवन पहले की तरह खूबसूरत हो जाएगा। क्या करना है आपने मित्रों, एक स्थान पर आप पूर्व दिशा की ओर मुख करके बैठ जाएं। बैठने से पहले अपने हाथ, मुंह, पैर अच्छे से धो लें। किसी आसन कपड़े पर ही बैठें, किसी भी रंग का हो चलेगा। आपने बैठते समय अपने पास थोड़ा सा पानी रखना है, किसी कटोरी में रख लें, ग्लास में रख लें, धातु कोई भी हो, कोई अनिवार्य नहीं है, कोई विशेष प्रकार का बर्तन हो ऐसा नहीं है, बस आपने पानी रख लेना है। पानी जो आप रखेंगे वो पीने योग्य पानी होना चाहिए, खारा पानी ना हो, नमकीन पानी ना हो, मीठा पानी हो। अब आपने क्या करना है, एक लाल रंग के किसी स्केच पेन या मार्कर से आपने अपने उल्टे हाथ पर, जो आपका बायां हाथ है उसकी हथेली पर आपने संख्या लिखनी है एक, बीचों बीच ठीक ठाक बड़ी लिख लें, एक लिख दें। एक लिखने के बाद आपने क्या करना है, अपने हाथ पर, हथेली पर थोड़ा सा पानी रखें, इतना पानी हो जिससे वो हथेली पर जो एक लिखा है वो ढक जाए, यानी उसके ऊपर से वो पानी आ जाए। दूसरे हाथ को भी इससे जोड़ लें, कहने का अर्थ है दोनों हाथों को इस प्रकार से जोड़ें कि पानी उनमें इकट्ठा हो जाए। अब आपने सोचना है उस इंसान को, विचारना है जिसके लिए भी आप ये उपाय कर रहे हैं। दस सेकंड पंद्रह सेकंड सोचें उसे और एक संख्या को ध्यान करते हुए, एक बार एक संख्या जो आपने लिखी है उसे ध्यान करें। यदि आप ध्यान नहीं लगा सकते हैं एक पर, तो आप जो हाथ में पानी रखा है उसे देखें।
दो चार सेकंड उसे देखें और उसके बाद फिर आंख बंद करके उस इंसान को विचार लें जिसके लिए आप ये उपाय कर रहे हैं। अब आपने क्या करना है, आंखें आपकी बंद रहनी चाहिए, पानी बिल्कुल आपके सामने है, आपने हाथ को जिस प्रकार से वीडियो में दिखाया गया है आगे किया हुआ है, पानी उसमें है। आपने उस इंसान को विचारते हुए छोटे से दो शब्द बोलने हैं। इन शब्दों को बोलने से, उच्चारित करने से मित्रों, उस इंसान के मन में आपके लिए प्यार उमड़ने लगेगा और वो आपके लिए बेचैन होने लगेगा। अनुलम सुश्री अयम्बराय, अनुलम सुश्री अयम्बराय, ये आपने ग्यारह बार बोलना है। और उसके बाद जो पानी आपके हाथ में है, थोड़ा सा पानी आप पी लें, यानी हथेली में जो भी आपने पानी रखा है, दो चार बूंद आपके मुंह में चले जाए और बाकी बचे पानी को आपने उस स्थान से खड़े हो जाएं और खड़े होने के बाद जो आपके घर की दहलीज है उससे बाहर छिड़क दें, हाथ में से गिरा दें नीचे। अब आप उस स्थान पर वापस आएँ जहाँ पर आपके पात्र, आपके सामग्री रखी हुई है, जो भी आपने प्रयोग करते समय, उपाय करते समय आपने सामने रखी है, उसको वहाँ से हटा दें। मित्रों, ये इतना बस आप उपाय कर लें और फिर देखें किस प्रकार से वो जो इंसान है जो आपको रुला कर गया है, आपको छोड़कर जाने की कोशिश कर रहा है, वो वापस लौटकर आपकी ओर आ जाएगा। अब दें आज्ञा मित्रों, फिर मुलाकात होगी अगली वीडियो में। ख्याल रखें अपना, खुश रहें। नमस्कार।